हेलो दोस्तों, मेरा नाम मोहम्मद Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. PET 2021 को लेकर अध्यक्ष साहब का एक नया बयान आ गया है। उन्होंने बताया है कि कितने छात्र लेखपाल भर्ती के लिए आवेदन करेंगे। साथ ही साथ नॉर्मलाइजेशन और स्कोर कार्ड पर भी बड़ी खबर आ गई है और पेट परीक्षा के बाद मुख्य परीक्षाओं में कितने गुना अभ्यर्थियों को मौका दिया जाएगा, इन सब चीज़ों को लेकर अध्यक्ष साहब का बयान आ गया है। एक इंटरव्यू उनका हुआ है और सारी चीज़ें उन्होंने स्पष्ट कर दी हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, आपको सारी जानकारी दे दी जाएगी। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक और जरूरी सूचना चाकसू लेकर आया है आप सभी लोगों के लिए राजस्व लेखपाल की संपूर्ण पाठ्य पुस्तक। यहाँ पर दोस्तों सभी टॉपिक जो राजस्व लेखपाल में पूछे जाती हैं एक ही बुक में कवर कर दिया गया है। आपके सिलेबस के आधार पर ही संपूर्ण थ्योरी यहाँ पर मिल जाएगी। राजस्व विभाग के संबंधित महत्वपूर्ण जानकारियाँ यहाँ पर दी गई हैं। तो Hindi, गणित, सामान्य ज्ञान, ग्राम समाज एवं विकास और करंट अफेयर्स इस बुक में कवर है। पेट परीक्षा के तुरंत बाद राजस्व लेखपाल की भर्ती होनी है और UPSSSC के सिलेबस के आधार पर ही इस किताब को तैयार किया गया है। राजस्व लेखपाल के प्रीवियस ईयर के पेपर भी इसमें सॉल्व्ड हैं। पूरा आपको इसमें कंटेंट मिलेगा, महत्वपूर्ण प्रश्न मिलेंगे, उसका आंसर मिलेगा और उत्तर की व्याख्या भी इसमें अच्छी तरीके से दी गई है। तो आप यहाँ देख सकते हैं उत्तर प्रदेश राजस्व लेखपाल की संपूर्ण गाइड बुक अवेलेबल है। साथ ही साथ लेखपाल भर्ती की प्रैक्टिस सेट भी आ गई है चाकसू पब्लिकेशन की। साथ ही साथ ग्राम समाज एवं विकास के लिए स्पेशल किताब भी निकाल दिया गया है। ये सभी किताबें आपके नज़दीकी दुकानों पर मिल जाएंगी और अगर आप इसे ऑनलाइन खरीदना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो बात कर रहे हैं दोस्तों हम लोग PET 2021 का। अध्यक्ष साहब का नया बयान आया है। अभी हाल ही में दोस्तों अध्यक्ष साहब का जी यूपी उत्तराखंड न्यूज़ चैनल पर इंटरव्यू हुआ था और उस इंटरव्यू में उन्होंने बहुत सारी जानकारी दी थी। और अभी हाल ही में के न्यूज़ एक चैनल है, वहाँ पर उनका इंटरव्यू हुआ था और उन्होंने बताया कि कितने गुना अभ्यर्थियों को और लेखपाल लेखपाल भर्ती में कितने कुल अभ्यर्थियों को आवेदन करने का मौका दिया जाएगा। सबसे पहले तो खबर आप ये देख लीजिए कि भरोसा बढ़ाने के लिए पीईटी की ओएमआर शीट भी देगा आयोग। अभ्यर्थी ओटीपी से डाउनलोड कर सकेंगे शीट। ये सुविधा इस बार UPSSSC देने वाला है। तो ओएमआर शीट आप बड़े ही आसानी से UPSSSC की ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। इससे पहले जब विवाद होता था तो छात्रों को आरटीआई के तहत ओएमआर शीट मंगानी पड़ती थी या हाई कोर्ट वगैरह में जब रिट पड़ती थी तब जाकर ओएमआर शीट को निकाला जाता था। लेकिन इस बार UPSSSC ने प्रोसेस को काफ़ी सिंपल कर दिया है। आप अपनी ओएमआर शीट को बड़े ही आसानी से डाउनलोड कर पाएंगे। UPSSSC सभी ओएमआर शीट को स्कैन करके वेबसाइट पर अपलोड कर देगा। इससे हेराफेरी पर अंकुश लगेगा। अभ्यर्थियों को वर्तमान में परीक्षा के समय ओएमआर की कार्बन कॉपी मिलती है जो कई बार अस्पष्ट होती है। कार्बन कॉपी में कुछ दिखाई तो देता नहीं है। मूल ओएमआर अपलोड किए जाने से हेराफेरी की किसी भी हरकत पर अंकुश लगेगी और गड़बड़ी आसानी से पकड़ी जा सकेगी। इसी के साथ साथ नॉर्मलाइजेशन भी होगा।
जब एक से अधिक पालियों में परीक्षाएं होती हैं तो नॉर्मलाइजेशन होता है। दो पालियों में परीक्षा के चलते प्रश्नों की कठिनाई को समान स्तर पर लाने के लिए तय फार्मूले पर नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा। नॉर्मलाइजेशन स्कोर के साथ ओएमआर के आधार पर प्राप्त व्यक्तिगत स्कोर भी उपलब्ध कराया जाएगा। तो जितना आपका व्यक्तिगत स्कोर है, जितने आपके सवाल सही हैं, जितने गलत हैं, सबको चेक करने के बाद आपका एक्चुअल स्कोर भी आपको बताया जाएगा और नॉर्मलाइज्ड होकर आपका स्कोर क्या हुआ है ये भी बताया जाएगा। तो पूरी तरह से पारदर्शी तरीका अपनाया जा रहा है। UPSSSC की कोशिश यही है कि कहीं से कोई विवाद ना हो पाए और पीईटी के रिजल्ट के बाद भर्तियों को तुरंत निकाला जा सके। कई प्रतियोगी परीक्षाओं में ओएमआर शीट में हेराफेरी व छेड़छाड़ के लगने वाले आरोपों को देखते हुए UPSSSC किसी भी विवाद से बचने के लिए बड़ी पहल करने जा रहा है। आयोग पीईटी के नॉर्मलाइजेशन स्कोर व व्यक्तिगत स्कोर के साथ मूल ओएमआर शीट भी उपलब्ध कराने की तैयारी कर रहा है। ऐसे में अभ्यर्थियों को अपनी ओएमआर शीट के लिए आरटीआई या कोर्ट का शरण नहीं लेना पड़ेगा। आयोग के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि पीईटी की उत्तर कुंजी जारी कर ऑनलाइन आपत्ति लेने की योजना पर काम चल रहा है। साथ ही ओएमआर शीट की स्कैनिंग का काम शुरू करने की तैयारी है। इसके लिए एक माह का लक्ष्य तय किया गया है। स्कैनिंग पूरा करने के बाद अभ्यर्थियों का स्कोर नंबर आ जाएगा। यह पूरी कार्रवाई 15 अक्टूबर तक कर ली जाएगी। तो अभी रिजल्ट में डिले होगा और पूरी प्रक्रिया रिजल्ट वगैरह और आपकी ओएमआर स्कैंड कॉपी 15 अक्टूबर तक वेबसाइट पर डाल दी जाएगी। UPSSSC के चेयरमैन प्रवीण कुमार जी ने क्या कहा है, आप यहाँ देखिए। आयोग ओएमआर शीट उपलब्ध कराने की तैयारी कर रहा है। अभ्यर्थी ओटीपी के जरिए ओएमआर शीट डाउनलोड कर सकेंगे। तो अच्छी खबर है, पीईटी के अभ्यर्थियों को मूल ओएमआर शीट भी देगा आयोग। बात करें दोस्तों कि लेखपाल भर्ती में कितने गुना अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा, तो के न्यूज़ चैनल पर प्रवीण कुमार जी का इंटरव्यू हुआ और उन्होंने कहा कि लगभग आठ हज़ार पदों पर लेखपाल भर्ती होने जा रही है, जिसमें एक लाख बीस हज़ार अभ्यर्थियों को आवेदन करने का मौका दिया जाएगा। यानी पंद्रह गुना अभ्यर्थियों को UPSSSC मुख्य परीक्षाओं में बुलाने की तैयारी कर रहा है। कल के वीडियो में मैंने अध्यक्ष साहब का बयान भी सुनाया था, तो आप हमारा पिछला वीडियो देख सकते हैं। इसी के साथ साथ अध्यक्ष साहब ने ये कहा कि पीईटी सिर्फ एक प्रारंभिक अर्हता परीक्षा है, ये एक छंटनी का तरीका है और पीईटी के बाद भर्तियों को पूरा करने में हम तेज़ी बरतेंगे, चूँकि बार बार अब लाखों लाखों छात्रों की परीक्षाएं नहीं करानी पड़ेंगी। पीईटी का ना कोई Cut-Off है, ना कोई Passing Number है। जो भी नंबर आप पीईटी में पाएंगे उसका आपको स्कोर दे दिया जाएगा और पीईटी के आधार पर ही मुख्य परीक्षाओं के लिए अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा। अब जो भर्तियां आएंगी जिसकी मुख्य परीक्षा होंगी, तो उस भर्ती में जितने पद होंगे उसी हिसाब से अभ्यर्थियों को मुख्य परीक्षा में बुलाया जाएगा। पंद्रह गुना अभ्यर्थियों को बुलाए जाने की तैयारी चल रही है, यानी कि लेखपाल भर्ती में एक लाख बीस हज़ार छात्र बैठेंगे। मान लीजिए कोई भर्ती आती है एक ही हज़ार पद पर, तो मुख्य परीक्षा में पंद्रह हज़ार अभ्यर्थी बैठेंगे। तो जितने कम पद होंगे उतना ही ज़्यादा Cut-Off होगा पीईटी का उस भर्ती के लिए।
पीईटी का कोई एक फिक्स्ड Cut-Off नहीं होगा, बल्कि जब अलग-अलग भर्तियां आएंगी तो उसमें देखा जाएगा कितने गुना अभ्यर्थी बुलाए जा रहे हैं, कुल कितने अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा में बैठने वाले हैं और उसके आधार पर पीईटी का Cut-Off डिसाइड हो जाएगा। अब इसका विरोध भी शुरू हो गया है। छात्रों की मांग है कि लेखपाल भर्ती में कम से कम दो लाख छात्रों को मौका मिलना चाहिए, पच्चीस गुना अभ्यर्थियों को मुख्य परीक्षाओं में बुलाया जाए ताकि अधिक से अधिक अभ्यर्थियों को मौका मिल सके। पीटी के बहुत सारे फ़ायदे भी हैं, जैसे कि भर्तियां जल्दी हो सकेंगी, बार-बार प्री एग्ज़ाम नहीं देना पड़ेगा, एक ही प्री एग्ज़ाम देने के बाद सभी मुख्य परीक्षाओं के लिए अभ्यर्थी आवेदन कर सकेंगे और कम छात्र जब मुख्य परीक्षा देंगे तो रिजल्ट वगैरह सारी चीज़ें बहुत जल्दी कंप्लीट हो जाएंगी। लेकिन इसकी कुछ कमियां भी हैं। कमी सबसे बड़ी ये है कि अगर किसी छात्र का पीईटी का पेपर ख़राब हो गया या किसी कारणवश वो पेपर नहीं दे पाया तो फिर अगली पीईटी तक वो UPSSSC की सभी भर्तियों से बाहर हो जाएगा। तो लगभग एक साल डेढ़ साल तक वो अभ्यर्थी कुछ भी नहीं कर सकेगा, चूँकि अब पीईटी के बाद ही मुख्य परीक्षाएं होनी है। तो ये एक बड़ी कमी देखने को मिल रही है। और एक दूसरी बड़ी कमी ये है कि जो पीईटी के टॉपर होंगे, जो रैंकर छात्र होंगे, वही सभी भर्तियों में आवेदन कर पाएंगे, वही सभी मुख्य परीक्षाओं में बैठेंगे और जिनका नंबर कम हो जाएगा वो किसी भर्ती के लिए एलिजिबल हो ही नहीं पाएंगे। जबकि इससे पहले व्यवस्था ये थी कि मान लीजिए कोई छात्र वीडियो भर्ती की परीक्षा देता है, पेपर उसका ख़राब हो जाता है, तो लेखपाल भर्ती में मेहनत करके वो अच्छा स्कोर कर सकता था। इसी तरह से सभी भर्तियां अलग-अलग होती थी, लेकिन, लेकिन अब सिर्फ एक परीक्षा पीईटी हो रही है प्री के लिए, तो प्री अगर ख़राब हुआ तो पूरा साल बर्बाद हो जाएगा। ये थी दोस्तों आज के सभी महत्वपूर्ण अपडेट। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह की लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.